What's up guys, welcome back to my channel. आज मैं लेकर आया हूं अपना वन शॉट नंबर टू। मैंने आपको बताया था मैं सौ सौ क्वेश्चन की रिवीजन सीरीज भी चलाऊंगा, बिकॉज देखो रोज पच्चीस क्वेश्चन तो मैं करा ही रहा हूं, डेली ट्वेंटी फाइव MCQ सीरीज तो आप चैनल पर देख ही पा रहे हो। जो भी लोग नए हैं इस वीडियो के थ्रू आए हैं, जाकर जरूर मेरा प्लेलिस्ट सेक्शन चेक करें, उसमें से आपको डेली ट्वेंटी फाइव MCQ की सीरीज मिल जाएगी। उसमें आपको रोज मैं पच्चीस GENERAL TEST के स्टैटिक क्वेश्चन करा रहा हूँ रिवीजन के तौर पर, और इंग्लिश की भी सीरीज है वो भी आपको मिल जाएगी। बट मैं क्या कर रहा हूँ, उन बच्चों के लिए जो डेली नहीं देख पा रहे हैं, चार या पांच दिन के बाद मैं एक बार उन पच्चीस में से चार क्वेश्चंस को कंपाइल करके एक रिवीजन सीरीज लाता हूँ, ताकि जो लोग रेगुलरली कर रहे हैं उनका रिवीजन हो जाए, और जो लोग के पास नहीं टाइम है रोज देखने का वो एक ही दिन में ही देख लें पूरा और फटाफट से अपना सारा रिवीजन कर ले। मैं आधे घंटे के अंदर अंदर ही आपको सौ MCQ करा दूंगा, उससे भी शायद कम टाइम लगे, बट हाँ आधा घंटा लग जाएगा। आधे घंटे में आपको सौ MCQ रिवाइज करा दूंगा, और इसके बाद आप चाहो तो डिटेल में अगर देखना चाहो तो पीछे जाके देख सकते हो, बट आई डोंट थिंक उसकी जरूरत है, इसे करना है अच्छे से। और गाइज आजकल में यानी एक या दो दिन के अंदर अंदर आपके सीयूईटी के फॉर्म्स भी आने हैं, तो उसे भरना कैसे वो भी अपने चैनल में बताता हूँ। प्रॉपर वीडियो बनाऊंगा कि किस तरीके से उसको भरना है, how to fill that form करके वीडियो डालूंगा मैं। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए। किसी भी तरह से सीयूईटी के फॉर्म में कोई गलती आपकी नहीं होनी चाहिए, ये बात ध्यान रखिएगा, बिकॉज एक बार फॉर्म गलत हो जाए फिर आप टॉपर भी होते हो ना सीयूईटी की, कॉलेज आपको नहीं लेता है, वो आपके लिए कोई मर्सी नहीं करेंगे अगर आपको फॉर्म गलत हो गया है तो, बिकॉज आपके नंबर चेक ही नहीं करेंगे। तो इसीलिए फॉर्म में गलती नहीं होनी चाहिए। सब्जेक्ट कैसे चुनना है, मैं, मैं वीडियो डाल चुका हूँ उस बारे में, क्या होती है स्ट्रीम चेंज पॉलिसी मैं वीडियो डाल चुका हूँ उस बारे में। और किसी भी तरह का कोई भी डाउट अगर आपको सीयूईटी से जुड़ा हुआ अगर है तो कमेंट करके पूछ लेना, भैया गलत मत भरना, दस बार बोल रहा हूँ, गलती मत करना। लास्ट ईयर बच्चों ने बहुत झेला है इस चीज को। तो चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा लो, इस वीडियो को सबके साथ शेयर करना। ये भी मैं एक प्लेलिस्ट बना दूंगा प्लेलिस्ट सेक्शन में कि हंड्रेड MCQ की मैराथन सीरीज बना दूंगा, उसमें कोई सब लोग आप लोग चेक कर लेना। ये आता रहेगा हर चार पांच दिन में एक बार हंड्रेड MCQ का मैराथन, ठीक है। तो आज की वीडियो को बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। आज करेंगे हम, पिछली बार हमने एक से लेकर सौ तक किया था, आज हम करेंगे एक सौ एक से लेकर दो सौ तक, मतलब नेक्स्ट हंड्रेड क्वेश्चंस जो मैंने आपके लिए प्रॉपर सीरीज पाँच सौ क्वेश्चन की तैयार कर रखी है, हम वो खत्म करने के रास्ते पे अपने चले हुए हैं। जैसे हम सारे खत्म कर लेंगे, लगभग समझ लो पूरा GENERAL TEST आपका कवर हो गया, उसके बाद आपको कुछ करने की जरूरत है नहीं ज्यादा, कहीं बाहर से कुछ खास नहीं आएगा। पाँच सौ इसके करा दूंगा, दो तीन सौ क्वांट्स के करा दूंगा, दो तीन सौ रीजनिंग के करा दूंगा, दो इंग्लिश के मैम करा ही रही है वो पाँच सौ वो भी करा देगी, कुछ भी बाहर से नहीं आएगा, सब हमारे चैनल से आना है। पूरे पचास क्वेश्चन आपके यहीं पकड़ लेंगे हम। चलते हैं आगे चलते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, <clears throat> थोड़ा सा मैं फास्ट कराऊंगा इसलिए जिनको दिक्कत हो जीरो पॉइंट सेवन फाइव कर लेना, बिकॉज रिवीजन है, मैं पहले पढ़ा चुका हूं ये सब कुछ, तो मैं फटाफट से खत्म करूंगा इसको, ठीक है। Now CBSE latest mobile application for providing learning material is called. CBSE ने एक लेटेस्ट मोबाइल एप्लीकेशन निकाला है जिससे वो लर्निंग मटेरियल खुद प्रोवाइड करता है, उसका नाम क्या है? Study CBSE, learn with CBSE, e CBSE, none of the above. उसका नाम है ई सीबीएसई। आप लोग पॉज करके याद करते चलिएगा, मैं फटाफट से नि-, नि-, निकालता हुआ चलूंगा। Next question, who won fifty seventh Jnanpith award? अब ये अवार्ड्स एंड ऑनर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी एक सेपरेट वीडियो भी चैनल पे आने वाली है जिसमें मैं सिर्फ सारे अवार्ड्स को कवर कर दूंगा और सारे डेज वगैरह की वीडियो भी आएगी, तो उसके लिए चैनल से जुड़े रहिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस मैं लाने वाला हूं। तो फिफ्टी सेवन ज्ञानपीठ अवार्ड जो दो हज़ार बाईस में मिला था वो किसको मिला था? अमिताभ बच्चन, बेनजीर भुट्टो, दामोदर राव या नन ऑफ द अबव?
वो मिला था दामोदर राव को। <clears throat> थोड़ी सी मेरी तबीयत खराब है इसलिए गाइस इग्नोर कीजिएगा। India is a what? Free economy, mixed economy, socialist economy या लिबरल इकोनॉमी? इंडिया एक मिक्स्ड इकोनॉमी है। Very simple question. Next question, the mid day meal scheme was launched in, very important question, mid day meal scheme कब आई थी? 2000, 1992, 1995 या 2001? It was launched in 1995। Next question, who is the ex officio chairman of the planning commission? President, planning minister, prime minister या फिर फाइनेंस मिनिस्टर? तो आपका prime minister is the ex officio chairman of planning commission. ये क्वेश्चन जामिया के एंट्रेंस में भी आया था, मैं अपनी बता रहा हूँ, और मेरे cuet एंट्रेंस में भी आया था। ये एक्स ऑफिशियो चेयरमैन वाला क्वेश्चन समझ लो हर जगह आता है, इसको रट लेना। प्राइम मिनिस्टर होता है प्लानिंग कमीशन का, और एनडीसी का भी वही होता है, NDC. IMF is the result of, जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आईएमएफ है वो किसके रिजल्ट से बना, मतलब किसके बाद बनाया गया? ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस के बाद या फिर रियो डे जेनेरियो कॉन्फ्रेंस के बाद, या इन दोनों के बाद मिलकर बनाया गया था? इसका आंसर है ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस जो हुई थी उसके रिजल्ट में आईएमएफ बनाया गया था। The doldrum belt is located near, जो डॉल्ड्रम बेल्ट है वो कहाँ लोकेटेड है? वो इक्वेटर के पास है, पोल्स के पास है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के पास है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के पास है? वो है इक्वेटर के पास। मैंने इसमें सारे क्वेश्चंस रखे हैं गाइस, ज्योग्राफी भी होगी, पॉलिटी भी होगी, इकोनॉमिक्स भी होगी, हिस्ट्री भी होगी और भी जनरल साइंस भी होगी। Next question, <clears throat> which sea has no coast line? कौन सा एक सी है जिसके कोई कोस्ट लाइन नहीं है, मतलब हर तरफ पानी से ही घिरा हुआ है, ऐसा जमीन को टच नहीं करता है। White Sea, Sargasso Sea, Sea of Okhotsk या Tasmania Sea? Answer is Sargasso Sea. Next question, the Hunter Commission was appointed after the, Hunter Commission जो था वो किस चीज के बाद अपॉइंट किया गया, किस इंसिडेंट के बाद? जलियांवाला बाग के बाद, ब्लैक होल इंसिडेंट के बाद, अपराइजिंग ऑफ 1851 के बाद या पार्टीशन ऑफ बंगाल के बाद? वो जलियांवाला बाग मैसेकर के बाद अपॉइंट किया गया था। बहुत ही, अ, फेमस इंसिडेंट है। The Lingaraj temple is located at, Lingaraj कहाँ पे लोकेटेड है? इसके नाम से आपको पता चल रहा होगा कि जिस तरह का ये नाम है कहाँ हो सकता है। बीजापुर, भुवनेश्वर, कोलकाता या हरिद्वार? ये भुवनेश्वर में है। Next question, the leader of Bardoli Satyagraha was, Bardoli Satyagraha के लीडर कौन है? अब इसमें बच्चे गलते हैं, बहुत गलतियां। सत्याग्रह के लीडर तो एम के गांधी जी थे, लेकिन बरदोली सत्याग्रह इसके लीडर कौन है? सरदार पटेल, एम के गांधी, जवाहरलाल नेहरू, अमिताभ बच्चन। सब लोग गांधी जी करके चले आते हैं। इसका आंसर सरदार पटेल है। Next, the Saka era began in, Saka era कब शुरू हुआ? 58 बीसी, 78 एडी, 144 एडी या 319 एडी? साका एरा कब शुरू और किसने शुरू किया, यही बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। या तो आगे आ जाएगा, नहीं आएगा तो आप लोग कमेंट करके मुझे बताओगे। साका एरा शुरू कब हुआ था? 78 एडी में। Next question, Aligarh movement was started by, very important question, Jamia, AMU, इन सब के एंट्रेंस में तो समझ लो एक पक्का क्वेश्चन है, ये आता ही आता है, कोई रोक ही नहीं सकता। सीयूईटी में भी बहुत चांसेस हैं इसके आने के, बिकॉज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मोहम्मद अली जिन्ना ने शुरू किया था, सर सैयद अहमद खान ने किया था, डॉक्टर जाकिर हुसैन ने किया था या मोहम्मद इकबाल ने किया था। सब बच्चे मोहम्मद अली जिन्ना करके चले आते हैं, एक ही नाम पता होता है उन्हें, बट आंसर है सर सैयद अहमद खान। अलीगढ़ मूवमेंट करा था सर सैयद अहमद खान ने, और इन्हीं के नाम पे एएमयू में भी, अ, बहुत से इवेंट्स होते हैं। The president of India declared financial emergency so far.
जो इंडिया का प्रेसिडेंट है उसने फाइनेंशियल इमरजेंसी कितनी बार लगाई है? दो बार, तीन बार, चार बार या कभी नहीं? आज तक इंडिया में कभी फाइनेंशियल इमरजेंसी देखने की नौबत नहीं पड़ी है, मतलब फाइनेंशियल इमरजेंसी, पैसों को लेकर कोई इतनी बड़ी तंगी कभी नहीं आई। The president of India can be impeached under, president of India को किस, अ, एक्ट के या आर्टिकल के तहत इंपीच किया जा सकता है यानी हटाया जा सकता है? तो that is article 61, article 75, article 76 या article 365। Answer is article 61 के तहत उनको हटाया जा सकता है। Next question, the president of India use his veto power only once in. Veto power आपको पता होगा, प्रेसिडेंट के पास एक पावर होती है कि चाहे पूरा पार्लियामेंट पूरा काउंसिल बोल रहा हो ये होगा, प्रेसिडेंट के पास एक पावर है वो अकेला बोल देगा ये नहीं होगा तो वो नहीं होगा। उसके पास एक सिंगल ये पावर होती है कि उसके पास ये राइट है, वो कुछ भी काम को अकेले रोक सकता है। The Hindu code bill, the dowry bill, the Indian post office bill या नन ऑफ दीज। आंसर है the Indian post office bill, उस बिल को इनने वीटो पावर के थ्रू रोक लिया था। Next question, who is the supreme commander of armed forces of India? जो इंडिया की आर्म फोर्सेज यानी जो डिफेंस है उसका सुप्रीम कमांडर एक्चुअली में कौन होता है? प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर या चीफ जस्टिस? देखो चीफ जस्टिस तो हो ही नहीं सकता, सीजेआई तो लॉयर वो है ना, जुडिशरी का हेड है, तो वो कैसे हो सकता है? और प्राइम मिनिस्टर तो प्लानिंग कमीशन का हेड होता है, एनडीसी का हेड होता है, तो प्रेसिडेंट होता है डिफेंस का head. Which one does not carry deoxygenated blood? अब ये आ गई जनरल साइंस। यहाँ पर आपका, आपको पता होगा कि हमारे यहाँ पे वेन्स और आर्टरीज होती हैं जो ब्लड कैरी करती हैं। एक ऑक्सीजन लेके वाला ब्लड कैरी करती है हार्ट से, और एक ऑक्सीजन के बिना जो ब्लड होता है वो लेके हार्ट में जाती है, और उन्हीं के अपोजिट होते हैं, अ, पल्मोनरी वेन और पल्मोनरी आर्टरी। आपको बेसिकली साइंस अगर डिटेल में पढ़नी है तो बताना, मैं इसकी वीडियो बनवा दूंगा। अभी आपको आंसर बता देता हूँ। इसका आंसर है पल्मोनरी वेन। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ये कैरी नहीं करती है, मतलब कौन कैरी करता होगा? पल्मोनरी आर्टरी करती होगी। चलो, <clears throat> malaria is caused by, malaria किससे होता है भाई? बैक्टीरिया से, वायरस से, प्रोटोजोआ से, फंगस से। मलेरिया होता है प्रोटोजोआ से, याद रखना। अच्छा क्वेश्चन था। Xerophthalmia is caused by protein, vitamin A, riboflavin या niacin. Vitamin A. Next question, saffron is a rich source of vitamin A, riboflavin, vitamin C या vitamin D? Riboflavin. Saffron is a rich source of riboflavin. Next question, chocolate can be bad for health because of high concentration of what? Chocolate में क्या होता है भैया जिसकी वजह से उसे हेल्थ के लिए खराब कहा जाता है? कोबाल्ट, निकल, जिंक या lead? Nickel. Next question, the universal law of gravitation was propounded by, very simple question, सबने पढ़ा है दसवीं तक। ग्रेविटेशन का लॉ कौन लाया था? न्यूटन, गैलीलियो, कॉपरनिकस या फिर केपलर? न्यूटन। न्यूटन के था ना ग्रेविटेशन का law. Next question, the weight of a body is maximum at everywhere, at the equator, at the poles, on the hills. एक इंसान की जो बो-, शरीर का वजन होता है सबसे ज्यादा कहाँ होता है? सबसे भारी इंसान किस जगह पर लग रहा होता है? जब वो पोल्स पे खड़ा होता है, तो आपका वहां वेट मेजर करोगे तो ज्यादा आएगा। Next question, atmospheric pressure is measured with what? Hydrometer, barometer, altimeter या हाइग्रोमीटर? तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर मेजर किया जाता है बैरोमीटर से। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमने वीडियो का वन फोर्थ पार्ट कवर कर लिया है बहुत ही कम टाइम में, फटाफट से मैराथन सेशन है guys. Economic tax in India was introduced by, India के अंदर income tax, sorry income tax कौन लेकर आया था? William Jones, James Wilson, Nicholas Calder या महावीर त्यागी? इंडिया के अंदर जेम्स विल्सन साहब ने इनकम टैक्स को इंट्रोड्यूस किया था कि आपकी इनकम बड़ी होगी तो आपको गवर्नमेंट को टैक्स देना पड़ेगा। टैक्स का कॉन्सेप्ट ही ये लोग लाए थे, छोड़ो।
Planning commission has, planning commission में कितने मेंबर होते हैं? पचास मेंबर, पच्चीस member, changeable by the government and none of these. Planning commission में जो मेंबर होते हैं वो चेंजेबल बाय द गवर्नमेंट होते हैं। डिसाइड करेगा कौन, डिसाइड करेगा ये मुझे आप कमेंट में बताना कि वो बंदा कौन है जो प्लानिंग कमीशन को कंट्रोल कर रहा है। Next question, who is the chairman of NDC? मैंने आपको अभी बताया था नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल, एनडीसी का चेयरमैन कौन होता है? प्राइम मिनिस्टर होता है, ध्यान रखना। Ex officio chairman of Rajya Sabha वो कौन होता है? एनडीसी का चेयरमैन कौन होता है? <coughs> ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं पेपर में। वो where was first gold refinery established? पहली गोल्ड रिफाइनरी कहाँ एस्टैब्लिश की गई थी? अहमदाबाद में, शिरपुर में, बैंगलोर में, मुंबई में। आंसर है शिरपुर में। पहली गोल्ड रिफाइनरी शिरपुर में एस्टैब्लिश हुई थी। The highest urban population lie is in होगा वैसे तो सबसे ज्यादा अर्बन लोग यानी सबसे ज्यादा पॉश लोग किस स्टेट में रहते हैं? अर्बन समझ रहे हो ना आप, एक होता है रूरल, एक होता है अर्बन। अर्बन यानी जो प्रॉपर अपनी कैलोरी इंटेक पूरा कर रहे हैं, अच्छा पॉश इलाका है, अच्छे पैसे वाले लोग हैं, वो लोग कहाँ रहते हैं? सबसे ज्यादा पॉपुलेशन उनकी कहाँ पाई जाती है? तमिलनाडु में पाई जाती है। आंसर देख के पता चल जाएगा कि यार ये अर्बन वाला केस है तो तमिलनाडु ही होगा, obviously south Indians. But which is the most liquid measure of money supply? Most liquid का मतलब क्या होता है? सबसे आसानी से पैसे में कन्वर्ट हो जाना। मतलब मनी सप्लाई में बहुत तरह की चीजें होती हैं, उनमें से एक होता है सबसे इजीली कौन मनी में कन्वर्ट होता है, तो एक्चुअली में एम वन सबसे बेसिक फॉर्म ऑफ मनी यही होता है cash. Next question, the clouds flow in the atmosphere due to their low. Clouds जो एटमॉस्फेयर में तैरते रहते हैं, क्या कम होता है उनका जिसकी वजह से वो तैरते रहते हैं? क्यों वो जमीन पे नहीं आते? उनके अंदर प्रेशर बहुत कम होता है, इसलिए वो जमीन पे नहीं आते और तैरते रहते हैं। Next question, which country receive the most acid rain? सबसे ज्यादा एसिड रेन कहाँ होती है? चाइना, जापान, नॉर्वे या USA? Acid rain is very dangerous for health. Norway में सबसे ज्यादा एसिड रेन होती है। Next question, the biggest shipping canal in the world is, सबसे बड़ा शिपिंग कैनाल जो दुनिया का है वो कहाँ पे है, मतलब वो कौन सा है? Kiel canal, Panama canal, Suez canal या Suez canal? Answer is Suez canal. Highest life expectancy is found in Japan, China, India या बांग्लादेश। सबसे ज्यादा लाइफ एक्सपेक्टेंसी क्या है, सबसे ज्यादा कहाँ जीते हैं लोग, सबसे लंबी उम्र? जापान में लोग बहुत लंबी उम्र जीते हैं, देखा होगा जापान के बूढ़े बूढ़े होकर भी जवान होते हैं। Next question, who was the founder of city of Agra? Mohammad Tughlaq, Alauddin Khilji, Sikandar या Ibrahim Lodi? Answer is Sikandar. Sikandar was the founder of city of Agra. <coughs> Sorry, who gave the theory of drain of wealth from India? अब ड्रेन ऑफ वेल्थ का पहले मुझे मतलब बताएगा एक बच्चा कमेंट सेक्शन में, बिकॉज इसका जो लिटरल मीनिंग है ना वो नहीं होता है। Who gave the theory of drain of wealth from India? CV Raman, Sarojini Naidu, Adam Smith या Dadabhai Naoroji? Answer is Dadabhai Naoroji ने कॉन्सेप्ट दिया था drain of wealth from India. Next question, which ruler gave the cave temple of Elephanta? Elephanta जो केव टेम्पल है वो किस रूलर ने बनवाया था? विजयनगर, राष्ट्रकूट कूटास वालों ने या कुशन्स ने या पेशवाज ने? राष्ट्रकूटास ने बनवाया था। Next question, who got Daulatabad constructed? Daulatabad किसने कंस्ट्रक्ट किया था? बलबन ने, तुगलक ने, रजिया सुल्तान ने या अलाउद्दीन खिलजी ने? आंसर है Mohammad Tughlaq.
Next question, Buland Darwaza was built to commemorate Akbar victory on what? जो बुलंद दरवाजा बनाया गया वो अकबर की किसी भी जीत के कारण बनाया गया था। अब वो किससे जीते थे अकबर, जिसकी खुशी में ये बनवाया गया? मालवा, डेक्कन, गुजरात या बंगाल? जब उनने गुजरात जीता था ना, तब उसकी खुशी में बुलंद दरवाजा बनाया गया था। बुलंद दरवाजा कहाँ पे है ये आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि बुलंद दरवाजा एक्चुअली में लोकेटेड कहाँ है। आपके लिए भी अच्छा है ना, ये क्वेश्चन आ सकता है, तो रिसर्च करोगे तो पता चलेगा। The tenure of the vice president is, जो वाइस प्रेसिडेंट होता है इंडिया का, उसका कितना टेन्योर होता है, मतलब कितने साल के लिए वो, अ, गद्दी पे रहता है। Coterminous with that of president, president के साथ ही खत्म हो जाता है, पांच साल का होता है। Dependent on the will of the president, मतलब प्रेसिडेंट की मर्जी है भाई, जब चाहे निकाल दे, या सिक्स ईयर्स, तो five years is the answer, पांच साल का उसका होता है। The vice president is the ex officio chairman of what? अब हमने पहले क्या पढ़ा था कि प्राइम मिनिस्टर किसका एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होता है, पर अब ये बताओ वाइस प्रेसिडेंट किसका एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होता है? राज्यसभा का, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल का, प्लानिंग कमीशन का, नन ऑफ दीज। राज्यसभा का एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होता है वाइस प्रेसिडेंट। मैंने बताया था ना ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। Next question, if the vice president wishes to resign from his office, he has to address his resignation to. अगर वाइस प्रेसिडेंट को रिजाइन करना है अपनी जॉब से, तो वो अपनी रेजिग्नेशन किसके ऑफिस में जाके सबमिट करेगा? The speaker of Lok Sabha, the president, the deputy chairman of Rajya Sabha, या इनमें से कुछ नहीं। उसको सीधी बात है, वाइस प्रेसिडेंट का सारा काम होता है प्रेसिडेंट के थ्रू, उसको प्रेसिडेंट को रेजिग्नेशन भेजना पड़ेगा कि साहब मेरे को करना है resign. The council of minister is collectively responsible to what? जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है वो किसको रिस्पॉन्सिबल है? ध्यान रखना, मैं आपको एक ओवरव्यू वैसे ही बता देता हूँ कि जो प्राइम मिनिस्टर होता है ना, वो कोई भी काम खुद से नहीं कर रहा होता है, उसके अंदर एक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बैठा होता है, वो लोग सारा काम करते हैं, रिसर्च करते हैं और उससे को बताते हैं सर हमें अब ऐसा करना चाहिए। फिर मिनिस्टर उसे देखता है, कहता है हाँ हाँ ठीक लग रहा है, कर दो। तो बेसिकली सारा काम जो हो रहा होता है ना, उसके लिए प्राइम मिनिस्टर को ब्लेम नहीं करना चाहिए, उसके लिए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को ब्लेम करना चाहिए जो उसके अंदर बैठे हैं, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर का काम खाली उनके किए हुए काम को देखना है, वो खुद कोई काम नहीं करने जाता है। तो आंसर इसका है prime minister. The council, sorry, the council of ministers is collectively responsible to, अच्छा दे आर रिस्पॉन्सिबल टू, हाँ मतलब मैं तो कुछ और बता रहा था आपको कि वो लोग किसके अंदर काम कर रहे होते हैं, बट वो रिस्पॉन्सिबल किसको है कलेक्टिवली, वो पार्लियामेंट को रिस्पॉन्सिबल है। थोड़ा सा ये डाउटफुल क्वेश्चन है, एक मिनट में चेक कर लेता हूँ फटाफट से। इसका आंसर पार्लियामेंट ही होगा ना, बिकॉज हाँ पार्लियामेंट आंसर बन तो रहा है, लेकिन चांसेस है कि कहीं कहीं जगह पे ना दे। मैं एक मिनट आपके लिए देख लेता हूँ, द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, हाँ जी सही है, मतलब वो काम तो प्राइम मिनिस्टर के अंदर ही करते हैं, लेकिन हाँ रिस्पॉन्सिबल होता है पार्लियामेंट के लिए। The prime minister is the head of the state, head of the government, या head of the state as well as the government. आपको पता है हेड ऑफ द स्टेट कौन होता है? वो होता है president. Head of the government होता है प्राइम मिनिस्टर। जैसे मोदी जी हमारी बीजेपी जो हमारी गवर्नमेंट है उसके हेड है, पूरे कंट्री के हेड नहीं है, कंट्री के हेड प्राइम प्रेसिडेंट ही होता है। Next question, in jaundice which organ is affected? कौन सा ऑर्गन अफेक्ट होता है जब आपको जॉन्डिस होती है? किडनी, लंग्स, लिवर या stomach? Liver. Next question, the polio virus enters the body through mosquito bites, leg bites, contaminated food and water या सलाइवा। पोलियो का जो वायरस है वो बॉडी के अंदर कैसे घुसता है? कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर के through. Next question, foot and mouth disease occurs in, ये ये जो डिजीज है फूड एंड माउथ की, ये इंसानों को तो होती नहीं है, जानवरों को होती है, तो ये किसको होती है? कैटल को, कैटल शिप को, कैटल पिग को या कैटल शिप एंड पिग तीनों को होती है। तो कैटल शिप और पिग तीनों को ये डिजीज हो जाती है। The surgical transplant of human heart by, जो ह्यूमन हार्ट का ट्रांसप्लांट वाला कॉन्सेप्ट है कि भाई किसी और का दिल किसी और के दिल में लगाया जा सकता है, ये कॉन्सेप्ट किसने बनाया था? डब्ल्यू डी वायर्स ने, ये तो मिसप्रिंट है, राइज लिखा हुआ है बट ओके। क्रिश्चियन बर्नार्ड या फिर जी हैमजन या फिर J Lister. Answer is Christian Barnard ने, क्रिश्चियन बर्नार्ड ने हार्ट ट्रांसप्लांट वाला कॉन्सेप्ट लेकर आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, आधी वीडियो खत्म हो गई है गाइस, 50 क्वेश्चन हमने कर लिए, फटाफट फटाफट निपटाए। जिनको भी मेरी स्पीड से इशू आ रहा हो वो 0.75 पे कर लेना, बिकॉज मैं जानता हूँ मैं बहुत जल्दी करा रहा हूँ, बिकॉज ये रिवीजन सीरीज है, मैं सारे क्वेश्चन डिटेल में 25 MCQ की सीरीज में करा चुका हूँ, एकदम आराम से जिसको पढ़ना है वो जाकर 25 MCQ की सीरीज देख ले वहां पर, लेकिन आपका टाइम ज्यादा वेस्ट होगा, वो चार वीडियो देखनी पड़ेगी। यहाँ पर क्या 0.5 या 0.75 पे करके एक ही वीडियो को देख लो। What is responsible for diphtheria and influenza? Virus, bacteria, fungus या both A and C? Diphtheria किसकी वजह से होता है? वो और इन्फ्लुएंजा भी, ये दोनों होते हैं बैक्टीरिया और फंगस की वजह से, इसलिए बोथ ऑप्शन है। जो भी बच्चा यहाँ तक टिका हुआ है, समझ लो आप सीरियस हो अपनी लाइफ के लिए, आप सीयूईटी के लिए अभी से पढ़ रहे हो, JAMIA ENTRANCE के लिए अभी से पढ़ रहे हो, आप उन बच्चों से बहुत आगे हो जो वेट कर रहे हैं कि बोर्ड्स के बाद पढ़ेंगे, समझ रहे हो, उनसे आप बहुत आगे हो। अगर आप 51 क्वेश्चन तक आगे हो तो लाइक कर दो वीडियो को जाकर और कमेंट में एक बार लिख देना कि भैया मैंने वीडियो पूरी देखी थी, मतलब मैंने वीडियो को फिफ्टी परसेंट ज़्यादा देखा है, और जो बंदा पूरा देखता है वो पूरे के लिए कमेंट करके जाना, मैं जरूर उनकी कमेंट को लाइक करूंगा, बिकॉज बहुत अच्छा लगता है कि बच्चे पूरा पूरा पढ़ रहे हैं, ध्यान दे रहे हैं इस चीज़ पे। लास्ट क्वेश्चन जो दो सौ का क्वेश्चन होगा उसका आंसर मैं कमेंट में डालने के लिए बोलूंगा, उसका आंसर करके जाना। सब लोगों के साथ चैनल को शेयर कीजिए, आप हमें मोटिवेट कीजिए, हम आपके लिए काम करते रहेंगे। टेंशन मतलब मैं कॉलेज में होऊंगा ना, वहां से भी कोई अपडेट आएगी मैं वीडियो डाल दूंगा, टेंशन मतलब कुछ छूटने नहीं दूंगा आपका मैं। The highest urban population lies in, सबसे ज्यादा अर्बन पॉपुलेशन, रिपीट क्वेश्चन है Tamil Nadu. Next question, the maximum percentage of SC population lie in, SC मतलब शेड्यूल कास्ट के सबसे ज्यादा लोग कहाँ रहते हैं? अब इसका आंसर 90% लोग गलत करते हैं। पंजाब, हरि, झारखंड, केरला या आसाम, सब झारखंड करके चले आते हैं, स्टीरियोटाइप बना रखा है पता नहीं क्या, लेकिन सबसे ज्यादा शेड्यूल कास्ट के लोग पंजाब में रहते हैं। OTCEI, over the exchange, counter exchange of India. अब जहां एक्सचेंज आ गया इसका मतलब क्या है, ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है, मैंने बताया था पढ़ाते वक्त। Atomic submarine of India, economic law of USA and Indian share market, none of these. Obviously it's a share market, exchange का मतलब शेयर मार्केट हो जाता है। When personal direct taxes are subtracted, ये क्वेश्चन बाकी सब बच्चों के लिए नहीं, सिर्फ उनके लिए जो बीकॉम ऑनर्स, बीबीए या इकोनॉमिक्स ऑनर्स करने वाले हैं, बिकॉज आपके पेपर में आ सकता है, बाकी किसी के पेपर में ये नहीं आएगा GENERAL TEST वालों के। When personal direct taxes are subtracted from personal income, the obtained value is gross domestic product, national income, gross national product या personal income. Gross national product, personal direct taxes जब आप सब्ट्रैक्ट करते हो पर्सनल इनकम से तो आपका ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट निकल जाता है। Not so important question, it was just a fine question, एक बार देख लिया तो ठीक है, नहीं समझ में आया तो छोड़ देना। In India the term black revolution associated with, अब इंडिया में रेवोल्यूशन बड़ी सारी हुई है, जैसे व्हाइट रेवोल्यूशन हुई है, गोल्डन रेवोल्यूशन तक हुई है, सिल्वर रेवोल्यूशन हुई है, तो ब्लैक रेवोल्यूशन किससे एसोसिएटेड है? सबको इसके नाम ब्लैक से पता चल जाना चाहिए।
मैं ऑप्शंस पढ़ाऊंगा ही नहीं, मैं सीधे समझा देता हूं कि ब्लैक का मतलब पेट्रोलियम क्रूड ऑयल, सीधी बात है, ब्लैक मतलब पेट्रोलियम क्रूड ऑयल का काम हुआ है। तो इसमें आंसर है self dependence in production of petroleum crude oil. Petroleum के लिए जो सेल्फ डिपेंडेंस का काम हुआ था उसमें ब्लैक रेवोल्यूशन की गई थी। मुझे, अ, बताओ एक बार जरा व्हाइट रेवोल्यूशन किस लिए हुई थी कमेंट सेक्शन में। The world's largest river island is, सबसे, अ, लार्जेस्ट रिवर आइलैंड वर्ल्ड का कहां पर है, अ, कौन सा है? ग्रीन आइलैंड है, मजूली है, तस्मेनिया या नन ऑफ दीज है। मैंने बताया था Majuli is the right answer. Next question, the leading producer of iron ore in the world is, सबसे ज्यादा आयरन ओर कौन प्रोड्यूस करता है? ऑस्ट्रेलिया, चाइना, रशिया या USA? Answer is China. China 90% जगहों पर आंसर चाइना ही होता है। कोई भी जगह पे लीडिंग की बात हो, मतलब फर्स्ट नंबर की बात हो तो चाइना, सेकंड नंबर की बात हो समझ लो हर जगह इंडिया ही होगा। इंडिया हर जगह सेकंड है, तो अगर कहीं भी सेकंड पूछे तो आपको नहीं आता है तो इंडिया टिक कर दो, पता है तो फिर देखो। Next question, Salt Lake City is situated in, Salt Lake City कहां पर है? यूएसए में, कनाडा में, ऑस्ट्रेलिया में, अर्जेंटीना में? ऑस्ट्रेलिया में सॉल्ट लेक सिटी सिचुएटेड है। Next question, easiest question, the ozone layer in the atmosphere causes rainfall, causes pollution, protects life on earth from ultraviolet radiation, protects oxygen in the atmosphere. किस काम आती है ओजोन लेयर? सबको पता है, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन जो सन की होती है उसे बचाती है। द वर्ल्ड्स वेटेस्ट स्पॉट, सबसे ज्यादा गीला स्पॉट, यानी जहां पर पानी हमेशा ही रहता है यार, पानी, बारिश, पानी, बाढ़ हमेशा चलती रहेगी, कहां पर है वो? सोचो, ये वर्ल्ड का वेटेस्ट स्पॉट इंडिया के अंदर है, तो आपको इसके लिए गर्व होना चाहिए। गर्व तो नहीं कर सकता, अब वेटेस्ट स्पॉट है, बट स्टिल एटलीस्ट वर्ल्ड में कोई चीज एक ही है और वो आपके पास है, तो इस बात का गर्व तो बनता ही है। That is Mawsynram. Royal Asiatic Society was founded by, अब नाम एशियाटिक सोसाइटी है लेकिन देखना ढूंढना किसने होगा, Sir William Jones, Sir M D Marshall, R D Banerjee, W Bentinck. Answer is William Jones. इसीलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि नाम एशियाटिक सोसाइटी है, लोग सोचेंगे कि बनर्जी साहब होंगे, इंडिया के लिए काम किया तो इंडिया के ही होंगे, बट नहीं, सर विलियम जोन्स ने रॉयल एशियाटिक सोसाइटी बनाई थी। Next question, Sanchi is famous for what? Sanchi किस लिए फेमस है? सबको पता होगा, सांची के साथ एक चीज बोलते हैं हम, सांची व्हाट? सांची स्तूपा। सांची फेमस है अपने लार्जेस्ट बुद्धिस्ट स्तूपा के लिए। Next question, Prithviraj Raso was written by, Prithviraj Raso एक बुक है, वो किसने लिखी थी? बाना, भवाभूति, जयदेवी, चंद बरदोई या फिर बाना भट्ट? तो आंसर इज चंद बरदोई। चांद बरदोई ने पृथ्वीराज रसो लिखी थी। आप सिर्फ ऑप्शंस मत देखो, सिर्फ आंसर और क्वेश्चन याद करना है। पृथ्वीराज रसो किसने लिखी? Chand Bardoi. Who was the first to invade India during eighth century? आठवीं सेंचुरी के दौरान इंडिया में किसने इन्वेड किया? तुर्क ने, अरब ने, इंग्लिश ने, अफगानी ने। इंग्लिश तो बहुत बाद में आए थे, तो उस टाइम पे अरब आए थे। What was the first metal to be used by the Vedic people? Important question. जो वैदिक पीपल यानी जो पुराने लोग थे, उनने सबसे पहला मेटल कौन सा यूज किया? ब्रोंज, आयरन, कॉपर या गोल्ड? सबसे पहले उन लोगों को कॉपर समझ में आया तो उन्होंने वो यूज किया। The prime minister is elected by the Lok Sabha, elected by the two houses of the parliament at joint sitting, या अपॉइंटेड बाय द प्रेसिडेंट, या appointed by the president in consultation of speaker. Answer is prime minister को प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है। वाह। Generally the prime minister is not a member of parliament, a member of the Lok Sabha, a member of the Rajya Sabha, member of Lok Sabha as well as Rajya Sabha. The answer is Prime minister is the member of Lok Sabha, याद रखना। पॉलिटी के क्वेश्चन है गाइस, मैं फटाफट निकाल जरूर है पर आप भूल मत जाना, नहीं बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पॉलिटी पक्का आती पेपर में, मतलब अगर 60 क्वेश्चन है ना तो समझ लो 7 से 8 क्वेश्चन, 60 में से अगर 7-8 क्वेश्चन समझ लो पॉलिटी आनी ही आनी है। और जामिया वालों तुम तो समझ लो 8-10 क्वेश्चन आ जाएंगे सीयूईटी में, उस, जामिया एंट्रेंस में पॉलिटी से बहुत पॉलिटी आती है। Which one of the following prime minister never attended the parliament during his tenure? ये कभी पार्लियामेंट गए ही नहीं। बताओ ऐसे प्राइम मिनिस्टर भी थे जो कभी पार्लियामेंट गए नहीं अपने पूरे टेन्योर में। इनका नाम था चौधरी चरण सिंह। सबको बताया, मैंने पहले बताया भी है कि इकलौते ऐसे हैं जो कभी पार्लियामेंट गए ही नहीं। The size of the council of minister has been specified in the constitution, is determined by the prime minister, is determined by the president, by the parliament. मैंने आपको बताया था काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है किसके अंदर काम करता है, प्राइम मिनिस्टर के अंदर। तो उसमें कितने लोग काम करेंगे, कौन-कौन से लोग होंगे, कौन चुनता है, प्राइम मिनिस्टर चुनता है। Next question, <clears throat> the minimum age at which a person can be appointed prime minister of India is, एक मिनिमम उम्र क्या होनी चाहिए आपको प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया बोलने के लिए? 21, 25, 30 या 35 बनने के लिए? तो द आंसर इज कम से कम 25 साल का बंदा होना चाहिए तभी वो प्राइम मिनिस्टर बन सकता है। Next question, which worms enter the intestine by penetrating the skin? Hookworm, tapeworm, ringworm, all of them. इनमें से कौन से वर्म्स है जो इंटेस्टाइन को एंटर करते हैं, स्किन से घुस जाते हैं डायरेक्टली? हुक वॉर्म, नाम ही हुक है यार इनका। Syphilis is caused by, syphilis जो है वो किस चीज के थ्रू कॉज किया जाता है? Is caused by what? Bacillus, vibrio, spiro या नन? सिफिलिस किसके द्वारा कॉज किया जाता है? Answer is bacillus. The disease is caused by viral infection is, the disease caused by viral infection is typhoid, common cold, cholera, tetanus. Viral यार, वायरल का मतलब ही कोल्ड होता है, सीधी बात है। Next question, the deficiency of vitamin A causes what? Vitamin A की कमी से क्या हो जाता है? वीकनेस आ जाएगी, डिसेंट्री हो जाएगा, मलेरिया हो जाएगा, नाइट ब्लाइंडनेस हो जाएगी। जी हाँ, नाइट ब्लाइंडनेस। विटामिन ए की कमी होगी तो अंधेरे में नहीं दिखाई देगा आपको बिल्कुल भी। कम्युनिकेबल डिजीज कौन कौन सी है इनमें से? कैंसर, आस्थमा, डायबिटीज या नन? भाई कोई कम्युनिकेबल नहीं है। कैंसर, आस्थमा, डायबिटीज सबके सब सेपरेट डिजीजेस है, कोई फैलती नहीं किसी के छूने से। RBI should always possess the minimum gold stock of worth, मतलब आरबीआई एक लिमिटेड गोल्ड अपने पास हमेशा रखती है, हमेशा सेफ्टी के तौर पर रखती है। तो उसका अमाउंट क्या कितना रखती है? 115 करोड़ रुपए का गोल्ड आरबीआई के पास हमेशा अवेलेबल होता है। Next question, inflammation is measured in India on the basis of which index? India में इन्फ्लेमेशन, इन्फ्लेमेशन नहीं होगा, ये इन्फ्लेशन होगा। इन, ये गलत प्रिंट हो गया गाइस, इन्फ्लेमेशन नहीं है, मेरे पे भी करेक्ट करने का कोई तरीका है नहीं, तो इसको अगर मैं, मैंने पेन टैप करेक्ट नहीं कर रखा है एक्चुअली, मैं, मैं हाथ से ही कर देता हूँ। ये इन्फ्लेमेशन नहीं होगा, ये होगा इन्फ्लेशन। चलो कोई बहुत गंदा मिटाया, काटा है मैंने, बट ओके इग्नोर करके चलना है आप लोग।
ओ पूरा ही कट गया, छोड़ो, नहीं करना मैं, क्योंकि पेन टैब मैंने कनेक्ट नहीं कर रखा, जब तक पेन टैब ना लगाओ ना होता ही नहीं है ये, छोड़ो। सो यार नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्या था ये क्वेश्चन की जो इन्फ्लेशन इन इंडिया है वो किस चीज़ के थ्रू वो होती है, मेजर की जाती है? इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन मतलब क्या होता है? महँगाई। इन्फ्लेमेशन नहीं होता, वो इन्फ्लेशन होता है। महँगाई किसके थ्रू मेजर होती है? वो मेजर होती है आपकी होलसेल प्राइस इंडेक्स के थ्रू, नेशनल इनकम के थ्रू, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के थ्रू। या ये देखो इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है, जो बच्चे इकोनॉमिक्स वाले हैं, बीकॉम वाले हैं, बीबीए वाले हैं, कॉमर्स वालों के लिए बेसिकली ये क्वेश्चन है। तो इसका आंसर है wholesale price index. Next question, in the world in the production of cotton India ranks what? इस दुनिया में कॉटन के प्रोडक्शन में इंडिया कहाँ आती है? मैंने बताया था भैया, India second, India second, China first, China first, ये याद ही कर लो। रेयर केस होता है कहीं जहां पे इंडिया फर्स्ट हो जाती है, वरना इंडिया सेकंड ही रहती है। तो याद रखना, कहीं भी पूछे India second. The most profitable unit is what? BSNL, NTPC, ONGC, IOC. सबसे ज्यादा प्रॉफिटेबल यूनिट कौन सा है? सबसे ज्यादा फायदा कहां से हो रहा है, किस यूनिट से हो रहा है? दैट इज ओएनजीसी से हो रहा है। Next question, which sector shows lowest growth rate? Primary sector, secondary sector, tertiary sector या नन ऑफ दीज? इनमें से कोई भी नहीं। सबसे ज्यादा बुरी ग्रोथ रेट किसकी रही है? सबको पता है यार, पहले पूरा इंडिया खेती करता था, आज धीरे धीरे सब लोग उससे बाहर निकल चुके हैं। तो answer is primary sector. The important metal used with iron to produce stainless steel is, कौन सा मेटल है जो आयरन के साथ यूज किया जाता है स्टेनलेस स्टील बनाने के लिए? एल्यूमिनियम, क्रोमियम, टीन या कार्बन। क्रोमियम और आयरन को मिलाकर स्टील बनती है, याद याद रखना। अच्छा क्वेश्चन था। One astronomical unit is the average distance between, एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट किस चीज के बीच का डिस्टेंस है? जैसे एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट क्या होता है, कहीं भी एस्ट्रोनॉट जाते हैं, किसी भी कोई भी दूरी हमें स्पेस में नापनी होती है, हम कैसे बोलते हैं कि वो चीज हमसे दस एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट दूर है, दस एयू दूर है हमसे। तो वो जो एक एयू होता है वो कितना बड़ा डिस्टेंस है? जो एक एयू होता है ना, वो अर्थ और सन के बीच का डिस्टेंस होता है, उसे एक एयू बोलते हैं। The water pollution in river is measured by dissolved amount of what? Chlorine, ozone, nitrogen या हीलियम। इसका आंसर क्लोरीन नहीं होगा। ये क्वेश्चन रॉन्ग है, मेरे पेन टैब नहीं होना, मैं आपको लिख के दिखाता है। इसका आंसर होगा कि वाटर पोल्यूशन जो मेजर होता है वो इस हिसाब से मेजर होता है कि पानी के अंदर कितना अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन है। ये बात ध्यान रखना, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, विदाउट पेन टैब लिखना बड़ा मसला हो जाता है। जो वाटर पोल्यूशन है वो मेजर किया जाता है कि उसके अंदर कितना अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन मिला हुआ है। क्लोरीन तो पानी को प्योर करने के काम आती है। Next question, the largest exporter of tea in the world is China, India, Indonesia, none of these. The answer is China. The largest exporter of tea in the world is China. Next question, the minimum forest cover to maintain ecological balance in the plains is, कितना कम से कम फॉरेस्ट कवर होना चाहिए प्लेन्स में ताकि इकोलॉजिकल बैलेंस बना रहे। एकदम पेड़ पौधे सारे काट ही मत दो यार, कम से कम तैंतीस परसेंट तो पेड़ पौधे होने ही चाहिए, फॉरेस्ट कवर होना चाहिए। प्रिमिटिव मैन फर्स्ट लर्न, जो पुराने ओल्ड एज मैन थे उनने सबसे पहले क्या चीज सीखी? फायर, ग्रो, ग्रेन, व्हील या डोमेस्टिक। सबसे पहले पत्थर टकराए और आग बनी। <laughs> ऐसे याद रखना।
The Indus Valley civilization was specialized by, Indus Valley civilization जो थी सबसे पहली सिविलाइजेशन या सबसे पुरानी सिविलाइजेशन कह सकते हो, नहीं सबसे पुरानी तो मेसोपोटामिया थी, याद रखना, इंडस नहीं थी, बट हाँ इंडस वैली बहुत बहुत प्राचीन रही है। फेमस किस लिए थी? टाउन प्लानिंग के लिए, आर्किटेक्चर के लिए, क्राफ्टमैनशिप के लिए, तीनों के लिए। ये तीनों ही उसकी खासियत थी जो यहाँ लिखी हुई है। Next question, which one of the following metal was not known for the Indus people? इनमें से कौन सा मेटल इंडस पीपल को पता ही नहीं था? टिन, कॉपर, आयरन, लेड। हैरानी की बात यह है कि उन्हें आयरन ही पता नहीं था, उन्हें बाकी सब पता था, टिन, कॉपर, लेड सब पता था। What was the staple food of the Indus people? Indus people खाते क्या थे, क्या था उनका staple food? Rice, wheat, corn या potato. Wheat was the staple food of Indus people. The Indus people venerated the bull, cow, Garuda या ईगल? बुल। जो इंडस पीपल थे उनने किसको वेनरेट किया, पूजा किसकी करते थे? वेनरेट मतलब होता है कि किसकी रिस्पेक्ट किसकी ज्यादा की जाती है, वो बुल की पूजा करते थे। द मिनिमम लास्ट के टेन क्वेश्चंस पे आ गए गाइस। जो बच्चा यहाँ तक जुड़ा हुआ है वीडियो को लाइक कर दो, अपना कमेंट में लिख दो कि भैया मैंने वीडियो पूरी देखी है, मैं उसके कमेंट को लाइक करूंगा और सेशन बनाने में मुझे मोटिवेशन मिलेगी कि हाँ लंबे लंबे बड़े बड़े सेशन में बच्चों के लिए तैयार करूं। कैसे करूंगा? जब बच्चे मोटिवेट करेंगे, पूरा पूरा वीडियो देखेंगे, दोस्तों के साथ शेयर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, तो हमको मोटिवेट कीजिएगा ताकि आपके लिए लंबे सेशन में टाइप कर सकूं। ये सौ MCQ टाइप करने में चार चार घंटा लग जाता है गाइस, बहुत पूरा इस फॉन्ट में बनाने में, नीचे लिखने में, बिकम अ मेंबर, ये सब कुछ में टाइम लगता है। बट ओके, आप लोगों को हमें सपोर्ट करना है, हम आपके लिए सब कर लेंगे। The minimum age at which a person can be appointed as prime minister of India is twenty one, twenty five, repeat question है, पच्चीस क्वेश्चन, पच्चीस साल सबको बताया मैंने। The prime minister is the chairman of, बताया मैंने, वो किसका चेयरमैन होता है? प्लानिंग कमीशन का, माइनॉरिटी का, फाइनेंस कमीशन का, प्लानिंग कमीशन का। सिंपल क्वेश्चन। अब पार्लियामेंट ऑफ इंडिया में क्या होता है? रिपीट क्वेश्चन है। पार्लियामेंट ऑफ इंडिया में प्रेसिडेंट होता है, लोकसभा होता है, राज्यसभा होता है। देखो पार्लियामेंट के अंदर ना सभी आ जाते हैं, सब के सब। लोकसभा राज्यसभा है तो प्राइम मिनिस्टर अपने आप आ गया और प्रेसिडेंट भी आ गया, तो सभी आ जाते हैं इसके अंदर। <clears throat> What is the maximum strength of Lok Sabha at present? अभी फिलहाल सबसे ज्यादा मैक्सिमम स्ट्रेंथ लोकसभा की कितनी गई है, मैक्सिमम कितनी सीट्स होती है उसमें? पांच सौ पचास। How many seats have been reserved for the union territories in Lok Sabha? States तो अलग होते हैं, दिल्ली यूनियन टेरिटरी है, तो लोकसभा में हमारे लिए कितनी सीट्स रिजर्व है दिल्ली के लिए, दमन एंड दीव वगैरह जो भी यूनियन टेरिटरीज हैं, बीस सीट हम लोग के लिए रिजर्व रहती है। One that reserve receive very little sunshine suffer from, जिसने कभी सनशाइन ही नहीं डलवाई, मतलब बॉडी में विटामिन डी की बहुत कमी हो गई है, उन्हें क्या दिक्कत आएगी? उन्हें रिकेट्स हो जाएगा। ध्यान रखना, सनशाइन लेना बहुत जरूरी है। Polished rice is the main cereal in their diet, people suffer from what? जिनकी डाइट में मेन इंग्रेडिएंट पॉलिश्ड राइस होता है, आप पॉलिश अगर राइस खाते हो, ओरिजिनल राइस नहीं खा रहे हो, तो आपको हो जाएगा beriberi. Next question, the minimum calorie intake for sustaining the life is how much calories you should take ताकि आपकी जिंदगी चलती रहे। कम से कम इक्कीस सौ कैलोरी लेनी होती है अगर आपको एक हेल्दी लाइफस्टाइल जीनी है। रूरल एरिया में लोग इससे कम में भी जी रहे हैं, बट वो हेल्दी लाइफस्टाइल नहीं है, बहुत बुरी हालत है लोगों की वहां पर। And triple vaccine is for whooping cough, tetanus, diphtheria. एक ट्रिपल वैक्सीन लगती है। अब वैक्सीन जो है, एक बात का तुम्हें पता ही है, मलेरिया के लिए तो वैक्सीन लगती नहीं है, सेकंड ऑप्शन तो वैसे ही चला गया। अब डिप्थीरिया भी मैंने बताया था शायद बैक्टीरिया से होता है, तो इसके लिए वैक्सीन लग, इसके लिए लगती है, सॉरी मिसल के नहीं लगती, हाँ मिसल होता है बैक्टीरिया से। तो ध्यान रखना, ऑप्शन को ना आप कट करते हुए भी चल सकते हो कि भैया ये तो हो नहीं सकता तो ये होगा, बिकॉज हर किसी का आंसर आपको नहीं पता होगा, आपको कट शॉर्ट मेथड से जाना होगा। तो आंसर है ट्रिपल वैक्सीन किसके लिए लगती है?
वूपिंग कफ, टिटनेस और डिप्थीरिया के लिए। लास्ट क्वेश्चन पे आ गए हैं गाइस, कमेंट कर दो सब लोग जिनने वीडियो पूरी देखी है, सबके साथ वीडियो को शेयर करना। ऐसे लंबे लंबे सेशंस में लाता रहूंगा। आखिरी क्वेश्चन तक जो भी टिका हुआ है, आप अपनी लाइफ में जेन्युइनली मेहनत कर रहे हैं, आप इतने लंबे सेशन तक अगर आप पूरा बैठ के पढ़ सकते हैं तो जी हाँ, पेपर भी आराम से निकाल लेंगे। आपसे मिलेंगे हम बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज में, जामिया मिल्लिया इस्लामिया, दिल्ली यूनिवर्सिटी के नॉर्थ कैंपस में, आप लोग जरूर वहां जाएंगे बिकॉज आप लोग मेहनत कर रहे हैं। Which of the following are universal donor and acceptor respectively? Universal donor होता है मतलब जिस, जिसका खून वो किसी को भी डोनेट करेगा ना, जाके मिक्स हो जाएगा, कोई इशू नहीं आएगा। यूनिवर्सल एक्सेप्टर वो होते हैं जिनको कोई भी इंसान खून दे दे, ए दे, बी दे, सी दे, डी दे, वो सबका खून एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो ऐसे कौन होते हैं? ओ, जो ओ ब्लड ग्रुप होता है वो यूनिवर्सल डोनर होता है, मतलब वो किसी को भी खून दे सकता है। जो ए बी होता है वो किसी से भी खून ले सकता है। आज की सीरीज गाइज यहीं तक थी। मैंने आपको पहले ही बोला था कि मैं, अ, डिस्कार्ड कर दीजिए, मैं आपको 100 क्वेश्चन रिवाइज करा दूंगा। आज मैंने आपको और 100 क्वेश्चन रिवाइज करा दिए हैं। तो हमारा जो वन शॉट नंबर 2 था वो खत्म हुआ है। सीयूईटी को लेकर कोई भी अपडेट आएगी तो मैं जरूर अपने चैनल पर दे दूंगा। आज के लिए इतना ही, ज्यादा आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। आप इस वीडियो को चाहे तो 0.5 या 0.75 पे देख लीजिएगा, वीडियो मैंने थोड़ा जल्दी बनाया है। और ऐसे और भी सेशंस आते रहेंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए। मैं आगे जाकर डोमेन की पढ़ाई भी कराऊंगा, क्वांट्स भी सिखाऊंगा, इसके लिए बच्चे बहुत परेशान हैं। तो आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay guys, all the best.